हेलो फ्रेंड, मैं कविता वर्मा एक बार फिर से आप लोगों का हमारे चैनल में स्वागत है। तो फ्रेंड्स, कैसे आप सब? I hope कि आप सब बहुत अच्छे होंगे, हम लोग भी बहुत अच्छे हैं। तो ये शाम का टाइम हो रहा था, तो यहाँ पे बना रहे थे चावल के आटे का निमकी, घर बना के रख देते हैं तो ज्ञान भी थोड़ा बहुत खाता है। तो यहाँ पे थोड़ा सा कुछ काम के लिए हम लोग आ गए थे मार्केट। इस शाम का टाइम हो रहा है, लगभग सात या साढ़े सात बज रहा होगा। तो यहाँ पे देख सकते हैं ज्ञान को बर्गर खाने का मन कर रहा था, तो बस वही बर्गर स्टॉल पे हम लोग रुके थे। ज्ञान को बर्गर बहुत पसंद है, बराबर तो हमेशा नहीं देते हैं, बस कभी कभी हो गया, बच्चा है तो थोड़ा बहुत खा ही लेता है। तो बर्गर खा लिया था ज्ञान, घर आ गए थे हम लोग। तो ये नेक्स्ट डे का ब्लॉग है। तो फ्रेंड्स, इस वीडियो में दो चार दिन का मिक्स वीडियो है, तो हम मिक्स करके बना रहे हैं। तो ये नेक्स्ट डे हम लोग जा रहे थे पटना और ज्ञान का ईजी करवाना था, तो उसी के लिए तो सुबह का सात बजे हम लोग सवेरे निकल गए थे, क्योंकि सुबह सुबह होता है ना, निकलने से ठंडा मौसम रहता है। और यहाँ पे ज्ञान के लिए लंच भी ले लिए थे, क्योंकि कुछ खाया नहीं था बाबू, बस हॉर्लिक्स पिला दिए थे, उसके बाद लेके निकल गए थे। तो क्योंकि सुबह सुबह ऐसा होता है, खुला हवा मिलता है तो ठीक रहता है, वरना बच्चे को वोमिटिंग वगैरह प्रॉब्लम होने लगती है, ज्ञान को तो बहुत ज़्यादा। इसलिए एसी अगर चलवाते हैं तो इसको ज़्यादा प्रॉब्लम होती है। इसलिए मैं कोशिश करती हूँ इसको जितना सुबह लेके निकले तो खुला हवा लगता है तो बहुत अच्छा सही से चला जाता है। तो यहाँ पे उसको नाश्ता बस हल्का फुल्का करवाते जा रहे हैं, क्योंकि खाली पेट अगर रहेगा तो बिल्कुल उसका मन ख़राब हो जाता है, तो इसलिए हल्का फुल्का खिला देते हैं। उसके बाद यहाँ पहुँच गए थे डॉक्टर के पास, तो बस ज्ञान को लेके चल रहे हैं ईजी करवाने के लिए। और ज्ञान को तो अभी बस डॉक्टर बोले कि अगर थोड़ा सा बेहोश भी करना पड़ता है, लेकिन हम बोले नहीं ऐसे भी करवा लेगा, तो मतलब अगर सही से बिना बेहोश किए करवा करता है तो सही रहता है। तो डॉक्टर बोले छिट पिट तो नहीं करेगा, तो बोले नहीं मैं सामने में रहूँगी ना तो नहीं करेगा। तो देखिए कितना आराम से बैठा हुआ है मेरा बाबू, और बस बार बार मुझे माँ माँ करके बुला रहा था। इस समय तो मुझे बिल्कुल अच्छा नहीं लग रहा था, पर क्या कर सकते हैं, भगवान का यही मर्जी था। तो क्योंकि बच्चे को अगर थोड़ा सा भी एक इंजेक्शन भी पड़ता है तो बहुत बुरा लगता है। ऐसे तो ये कोई ज़्यादा प्रॉब्लम वाली चीज़ नहीं थी, लेकिन फिर भी इस तरह से बच्चे को, मासूम बच्चे को इस तरह से कर, करते हुए देखना, और ख़ास करके एक माँ को बहुत ही मतलब बहुत बुरा लग रहा था। लेकिन फिर भी किसी तरह से बाबू को बस बार बार बीच बीच में माँ माँ, बस हम उसको बोलते हैं ठीक है बाबू यहीं पे हैं। तो बस वो सब करवा के हम लोग निकल गए थे घर। और यहाँ पे देख सकते हैं थोड़ा दूर आने के बाद थोड़ा सा सर में थोड़ा सा दर्द हो रहा था, तो यहाँ पे हम लोग जब भी आते हैं तो यहाँ का चाय ज़रूर पीते हैं, बहुत ही अच्छा लगता है। तो इस ढाबे पे बहुत अच्छा लगता है चाय पीने में। तो यहाँ पे रुके, यहाँ पे देख सकते हैं ज्ञान को, तो हल्का फुल्का यहाँ पे कुछ नाश्ता करवा देते हैं बाबू को, तो सही रहेगा। चाय पहले चाय क्या पिएगा? चाय पिएगा? चाट नहीं मिलता यहाँ।
तुमको झूठ बोल रहे हैं।
तो बस ज्ञान बोल रहा था हमको चाय पीना है, चाय बिस्किट उसको खाने का मन था। तो हम लोग बोले थोड़ा सा हल्का फुल्का नाश्ता कर लेते हैं। यहाँ का लिट्टी चोखा भी बहुत अच्छा लगता है, देख सकते हैं बहुत टेस्टी लगता है खाने में। तो बस ज्ञान को अभी हल्का सा एक लिट्टी उसको खिला दिए, एक हम खा लिए, क्योंकि हल गाड़ी पे अगर चल रहे हैं तो हल्का खा के ही चलते तो सही रहता है। तो बस यहाँ पे आ गई थी चाय, और ये मटके वाली चाय तो बहुत फेम बहुत अच्छा लगता है। तो ये बस ज्ञान को भी एक बिस्किट खिला दिए थे, उसको भी कुछ ज़्यादा हैवी नहीं खिलाए, बस एक लिट्टी और एक बिस्किट, बस ये सब हल्का हल्का देते रहते हैं ना। और लास्ट गाड़ी पे बीच बीच में चिप्स वगैरह कुछ भी मुंह अगर उसका चल रहा है तो सही है। तो फिर आ गए थे घर, तो आ, आए थे हम लोग लगभग तीन बजे आ गए थे। तो आते के साथ तो सब लोग सो गए थे, पूरा थकावट हो गई थी। उसके बाद यहाँ पे हो रहा था रात का टाइम हो गया था, तो यहाँ पे बना रहे थे खाना। उसमें तो दो घंटा सोए सब लोग, बाबू को भी सुला दिए थे। और यहाँ ज्ञान के लिए थोड़ा सा गोभी का भुजिया बना दिए और थोड़ा सा घी वाला मलाई रखा हुआ था तो वो यही निकाल रहे थे। मतलब आने के बाद भी इतना सारा काम हम लोगों को नज़र आता है कि। तो फिर यहाँ पे देख सकते हैं नेक्स्ट डे सुबह हो गया था और आज तीज जितिया का नहाए खाए का दिन था। सॉरी हम तीज बोले तो सुबह सुबह हम लोग जग गए थे, देख सकते हैं। तो बस अभी लगभग जगे ही हैं, तो सुबह का छः या साढ़े छः बज रहा होगा। और उसके बाद फिर यहाँ पे आज नहाए खाए है, तो फिर आज भी थोड़ा बहुत जो पारण के दिन बनाया जाता है बहुत सारा सब्जी, तो उतना तो नहीं बनता है, लेकिन एक दो सब्जी बनाया जाता है। तो ज़्यादा नहीं इस दिन बनाए, बस मिक्स करके बना दिए, क्योंकि पटना से आए तो थोड़ा सा थकावट भी लग रहा था। तो मम्मी भी आ गई थी और यहाँ पे दादी और पोता दोनों बात कर रहे थे। तो यहाँ पे देख सकते हैं मम्मी तोड़ रही थी पोई का पत्ता, और ये जितिया के पारण के दिन इसका पारण किया जाता है, तो हम लोग पहले भी खा लिए थे। और यहाँ पे देख घर पे बगान में ही लगा दिए, बहुत अच्छा लगता था। और ये रात का टाइम हो गया था, रात को कुछ मीठा बनाते हैं, सुबह में तो वो सब बनाए थे सब्जी और कढ़ी सब। उसके बाद यहाँ पूड़ी पुआ खीर और सब्जी कढ़ी, यही सब सब लोग मतलब जितिया के नहाए खाए के दिन ये सब सुख खाया जाता है। हमारे घर में ऐसा नहीं कि हर जगह एक जैसा होता है, हर घर की अपनी अपनी परंपराएं होती हैं। ऐसा नहीं बोलना चाहिए कि ऐसा नहीं होता है, मतलब जिसका जहाँ पे घर है वैसा किया जाता है। जब जो मतलब सास लोग कर रही हैं तो बस वही हम लोग कर रहे हैं। तो उसके बाद यहाँ पे बना लिए थे मड़ुआ की रोटी, जो कि खाना बहुत ही ज़रूरी रहता है सुबह के सुबह का जो हम लोग करते हैं सरगी उसमें। तो यहाँ पे देख सकते हैं सुबह का तीन ढाई बजे हम लोग जग गए थे, तीन बजे से पहले हम लोग खा लेते हैं। मम्मी भी ब्रश वगैरह कर ली थी। और यहाँ पे देख सकते हैं ज्ञान जो है पापा को जगा रहा था कि पापा उठिए चलिए खाने, लेकिन ज्ञान के पापा नहीं जगते, वो हल्का सा कुछ मुंह में मम्मी डाल दी है बस, वो नहीं खाते। लेकिन बाबू को जगा दिए थे, क्योंकि बाबू को बिना खिलाए हमको मज़े मन ही नहीं लगता है। तो फिर बाबू को खिला दिए। उसके बाद हो गई थी यहाँ पे शाम।
जितिया के शाम के दिन पूजा होता है। हमारे घर में उतना ज़्यादा मम्मी नहीं करती है, बस मतलब जैसे नॉर्मल पूजा से थोड़ा थोड़ा सा ज़्यादा मतलब ज़्यादा नहीं होता है। जैसे होता है ना बहुत जगह पे बहुत सारे पकवान बनाते हैं, बांस की टोकरी वगैरह, वो वो सब पूजा नहीं होती है। तो मम्मी जैसे करते आ रही है वैसे ही बताए हैं, तो बस हम लोग का भी वैसे ही किया जाता है। बस अपने बच्चे को यहाँ पे टीका लगा कर वही जितिया वगैरह पहनाया जाता है और खीरा केला का प्रसाद चढ़ाते हैं। यही सब हमारे घर की इसी तरह से परंपरा है। तो यहाँ पे देख सकते हैं धागे वाला जितिया, और मम्मी अभी तो हम नहीं बनवाए हैं सोना वाला, तो बस धागे वाला ही पहनते हैं। उसके बाद यहाँ पे रात को देख सकते हैं सब लोग सास बहू सब मिलकर यहाँ पे बस जो सब्जियाँ हैं उसको तोड़ लेते हैं। उसके बाद थोड़ा बहुत जो कचरा वगैरह है उसको निकाल देंगे तो सुबह में बहुत आसान हो जाता है। ऐसा होता है सुबह में तो उठते हैं तो ऐसे नींद में रहते हैं तो सब चीज़ दे सकते हैं। धो के सबको काट के सब कुछ सही से रख दिए थे रात में। बस सुबह में उठे हम लोग, चार बजे उठे। उसके बाद मम्मी भी जग गई थी, हम भी जग गए थे। उसके बाद दो तीन कढ़ाई चढ़ा दी। यहाँ पे मम्मी भी थोड़ा बहुत हेल्प कर रहे थे, लहसुन और प्याज वगैरह वो छील कर दे रहे थे, तो बस हम बनाते जा रहे थे। तो फ्रेंड्स यही था हमारा जितिया के दिन का खाना, तो बनकर तैयार हो गया है। तो फ्रेंड्स अगर वीडियो।